और बागी विधायकों के खिलाप शिव सैनिकों में घुस्सा है मुंबई में शिव सैनिकों का बवाल और तोड़ फोड़ भी जारी है उन्होंने तोड़ फोड़ की है बवाल मचा है शिव सैनिकों ने मुंबई में बागी विधायकों के पूस्टर तक फाड़े हैं महराश्ट्र में प्रदेश की उद्व सरकार पर खत्रा गहराता जा रहा है प्रदेश में जारी सियासी संग्रा माने वाले दिनों में सडक पर दिख सकता है माना जा रहा है कि बागी विधायकों के खिलाब बड़ी संक्या में शिवसानिक सड़क पर उतर सकते हैं जिसको लेकर पूरे महराश्ट्र में अलर्ट जाडी किया गया है महराश्ट्र में सभी थानों खास कर मुंबई के पूलिस थानों को महराश्ट्र डीजीपी ने अलर्ट पर रहने का आदेश दिया गया है पूलिस सूत्रों की माने तो उन्हें अलर्ट मिला है कि शिवसानिक भारी मात्रा में सड़क पर उतर कर हंगामा कर सकते हैं महराश्ट्र में कानून व्यवस्ता ना बिगड़े और शान्ती बनी रहे इसके लिए पूलिस को अलर्ट रहने के निर्देश दिये गए हैं जिसके बाद पूलिस चप्पे चप्पे पर नजर बनाए हुए है इस बीच एकनाच शिंडे गुट के विधायक मुंगेश को डालकर के दफ्तर पर हमला किया गया मुंबई में कुरला इलाके में कुछ शिवसानिकों ने मुंगेश को डलकर की तस्वीर वाले होडिंग तोड डाले शिफसानिकों ने गोहाटी पहुंचे शिफसाना विधायक दिली प्लांजे की पोस्टर को भी फार डाला कई जगहों पर तोड़ फोर भी की गई शिफसानिक लगातार उद्दव ठाकरे और आवास मातुश्री के पास जमा हो रही है महराष्ट में चार दिन से जो सियासी महसंकट दिख रहा है वो और गंभीर होता जा रहा है शिफसेना के बीच घमासान तेज होती जा रही है महराष्ट संकट पर शिफसेना नेता संजे रावत ने बड़ा दावा किया है रावत ने कहा है कि कई बागी विधायक शिफसेना के संपर्क में है उन्होंने ये भी दावा किया है कि शुकरवार को शरत पवार के सामने दस बागी विधायकों से बात हुई थी संजे राउत ने बागी विधायकों को चेताबनी देते हुए कहा कि शिवसेना को कोई भी शक्ती तोड़ नहीं सकती जो लोग बगावत पर उतरे हैं उन्हें पहले अपनी सदसेता बचाने की कोशिश करनी चाहिए संजे राउत ने ये भी कहा कि जिस पार्टी को शिवसाने को उन्हें खून पसीना बहा कर बनाया है उसे कोई हाई जैक नहीं कर सकता है पार्टी बहुत बड़ी है राज्य में और देश में इस पार्टी को बनाने में हमने खून पसीना बहाया है बाला साथ ठाकरी जी हो उद्दो ठाकरी जी हो सभी कारे करता हो तो ये पार्टी इतनी आसानी से कोई हैजाक नहीं कर सकता ये पार्टी हमारे खून से बनी हुई पार्टी है और महराश में सभी राज़ुतिक दलों का अपना अलग-लग एजंडा है सियासी उथल पुथल के बीच सभी पार्टियां अपने अपने एजंडे के साथ-साथ बहतर विकल्ब की तलाश में आप ये रिपोर्ट देखे महराश में गर्माई सियासत के बीच अब सबसे बड़ा सवाल ये है कि M.V.A. में शामल दलों के साथ-साथ बीजेपी और शिवसेना के बागियों के सामने क्या-क्या विकल्ब है उद्धव ठाकरे कुर्सी छोड़कर पार्टी को संघर्ष की जमीन पर ले जाए दूसरा विकल्ब बागियों के एक हिसे को वापस लाने में काम्याब हो एक नाच्च शिंदे पहला विकल्ब बागियों के 37 या 37 प्लस आंकड़े के साथ अपनी पार्टी बना ले दूसरा विकल्ब अपने 37 या 37 प्लस आंकड़े के साथ बिजेपी में चले जाए पहला विकल्ब अपने करिश्में से महांगारी गटबंधन को फिर से बहुमत में लाएं दूसरा विकल्ब शिवसेना से लग होकर बड़ी शेत्रिय पार्टी बने या बीजेपी के साथ सरकार में शामिल हो जाएं वही कॉंग्रेस के सित्री वेजन वाच की है कॉंग्रेस के सभी विधायक अभी भी एक जुट हैं ऐसे में कॉंग्रेस उधव के फैसले पर नजर बनाये हुए है इसके लावा वो शरत पवार के साथ NCP प्लस कॉंग्रेस के फॉर्मूले पर आ सकती है